दोस्तों, इस वीडियो में हम SBI personal loan को डिस्कस करेंगे। अब SBI personal loan जहां पर आपको ज़्यादा से ज़्यादा, मतलब अगर आपकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है और अगर आपका पास्ट का जो सिबिल स्कोर है अगर वो एकदम परफेक्ट है तो ज़्यादा से ज़्यादा आप 35 लाख रुपीस तक SBI से personal loan अवेल कर सकते हो। अब SBI, जैसे अगर आप SBI की ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट करोगे, यानी अगर आपको personal loan के लिए अप्लाई करना है और आप चाहते हो कि SBI से आप अप्लाई करना चाहते हो, क्योंकि SBI जो है वो सबसे ज़्यादा ट्रस्टेड बैंक है इंडिया के अंदर। एक तो वो गवर्नमेंट बैंक हो गया, दूसरा सबसे ज़्यादा लोगों का ट्रस्ट है SBI के ऊपर। तो SBI से अगर आप चाहते हो कि personal loan लेना है और SBI की अगर आप ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट करोगे तो वहां पे आपको बहुत तरीके के पर्सनल लोन्स दिखाई देंगे, जैसे SBI का quick personal loan, SBI express credit personal loan और SBI pension loan. जैसे सैलरीड क्लास के लिए बेसिकली जो गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ हैं उनके लिए अलग personal loan है, कॉर्पोरेट एम्प्लॉयज़ हैं, प्राइवेट सेक्टर एम्प्लॉयज़ हैं उनके लिए अलग personal loan है। इसके अलावा किसी का सिबिल स्कोर एकदम परफेक्ट है और कोई हाई नेटवर्थ इनकम रखता है, यानी किसी की सैलरी अगर 1 लाख से ज़्यादा है तो उसके लिए एक अलग कैटेगरी में personal loan है। तो कम से कम भी 7-8 प्रकार के जो personal loan है वो SBI ऑफर करते हैं। तो इस वीडियो में हम एक एक personal loan को डिस्कस करेंगे, हर personal loan के फीचर को डिस्कस करेंगे कि जैसे मान लो अगर हम SBI quick personal loan को डिस्कस कर रहे हैं तो क्विक personal loan के अंदर उसके क्या फीचर्स हैं, क्या उसकी एलिजिबिलिटी है, इन सब के अलावा टर्म्स एंड कंडीशन क्या है इस क्विक personal loan की। ऐसे ही जब हम एक्सप्रेस क्रेडिट personal loan को डिस्कस करेंगे SBI के, तो उसके भी सारे फीचर्स को डिस्कस करेंगे कि उसकी टर्म्स एंड कंडीशन क्या है, कि कौन-कौन लोग उसको लेने के लिए एलिजिबल है। तो ये सारी चीजें एक एक करके इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे SBI personal loan से रिलेटेड। इन सब के अलावा एक बार वीडियो के स्टार्टिंग में हम ये भी डिस्कस करेंगे कि personal loan होता क्या है। अब personal loan ठीक है, सबको पता है कि personal loan क्या है, लेकिन personal loan की जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो महंगे क्यों होते हैं, मतलब महंगे इन द सेंस कि होम लोन से अगर हम कंपेयर करें, कार लोन से अगर हम कंपेयर करें, तो इनसे महंगे क्यों रहते हैं personal loan के रेट ऑफ इंटरेस्ट। तो स्टार्टिंग में एक बार हम बेसिक स्ट्रक्चर से स्टार्ट करते हैं कि personal loan होता क्या है, फिर उसके बाद हम अपने टॉपिक पे वापस आएंगे कि SBI के जो अलग-अलग तरह के personal loan है ये सारे के सारे क्या होते हैं। तो सबसे पहले एक बार हम ये देखते हैं कि personal loan होता क्या है। देखो, अब बैंक से जब भी हम लोन लेते हैं तो बैंक दो टाइप्स के लोन देते हैं, एक तरफ होते हैं सिक्योर्ड लोन और दूसरी तरफ होते हैं अनसिक्योर्ड लोन। सिक्योर्ड लोन का मतलब क्या है, देखो नाम से ही क्लियर है कि सिक्योरिटी है बैंक के पास, जैसे होम लोन हो गया, कार लोन हो गया, गोल्ड लोन हो गया, ये बैंक के लिए सिक्योर्ड लोन है। जैसे अगर मान लो कल को कोई होम लोन का पैसा भरना बंद कर देता है, कोई कस्टमर ने बैंक से होम लोन लिया और होम लोन का पैसा भरना बंद कर देता है, तो उस केस में बैंक के पास एक पावर है ना कि उसका घर खाली करा देगा, घर बेच देगा और अपना पैसा रिकवर कर लेगा। ऐसे ही कल को कोई कार लोन का पैसा भरना बंद कर देता है तो बैंक के पास एक पावर है कि कल को ठीक है आपने गाड़ी का लोन भरना बंद कर दिया, कोई बात नहीं, बैंक गाड़ी उठा के ले जाएगा, गाड़ी को बेच देगा और अपना पैसा रिकवर कर लेगा। गोल्ड लोन है, गोल्ड बैंक के पास ही पड़ा है, कल को कोई गोल्ड लोन का पैसा नहीं भरा तो बैंक गोल्ड को बेच देगा और अपना पैसा रिकवर कर लेगा। तो ये सारे होते हैं सिक्योर्ड लोन। बैंक के पास पावर है, कल को कस्टमर पैसा नहीं भरता तो बैंक के पास पावर है कि बैंक इनका जो सामान है वो बेच के अपना पैसा रिकवर कर सकता है। तो क्योंकि ये सिक्योर्ड लोन है इसीलिए इनके रेट ऑफ इंटरेस्ट कम रहते हैं। वहीं दूसरी तरफ अनसिक्योर्ड लोन्स में क्या आते हैं, जैसे आपके क्रेडिट कार्ड्स हो गए, आपका personal loan हो गया। जैसे personal loan में कल को मान लो कि किसी कस्टमर ने बैंक से personal loan ले लिया और बैंक का पैसा नहीं भर रहा, अब बैंक के पास उसका कोई एसेट नहीं है, कल को बैंक क्या बेच देगा, बैंक ने तो कस्टमर के ऊपर ट्रस्ट करके उसको लोन दे दिया। कल को अब कस्टमर बैंक का पैसा नहीं भरता तो बैंक के पास कुछ खास पावर नहीं है अपना पैसा रिकवर करने की। वो एक अलग बात है कि बैंक कोर्ट में जाके केस करेगा, ठीक है, सेक्शन 138 फाइल करेगा, वो सारा जो लीगल प्रोसीजर है वो तो बैंक करेगा। लेकिन बैंक के पास देखो लीगल प्रोसीजर करके भी अगर मान लो बैंक ने एक ठीक है केस फाइल कर दिया कोर्ट में कस्टमर के खिलाफ, उससे बैंक का पैसा तो रिकवर नहीं होएगा ना, बैंक का तो पैसा मर गया। अगर कल को कस्टमर, ठीक है, कस्टमर की प्रॉब्लम बढ़ जाएगी, उसे कोर्ट में जाना पड़ेगा और वो सारी चीजें जो भी लीगल प्रोसेस है, लेकिन बैंक का तो कोई फायदा नहीं हुआ ना, बैंक का तो पैसा एक तरह से चला गया। इसीलिए क्योंकि ये अनसिक्योर्ड लोन है, इसीलिए इनके जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है हमेशा महँगे रहते हैं। तो आप कभी भी कंपेयर करोगे कि कोई भी बैंक अगर आपको आठ परसेंट पे होम लोन दे रहा है तो वहीं चौदह परसेंट पे आपको personal loan देगा। कोई बैंक अगर आठ नौ परसेंट पे कार लोन दे रहा है तो वहीं अगर आप देखो कि क्रेडिट कार्ड, देखो क्रेडिट कार्ड वैसे फ्री रहते हैं कि कोई भी इंटरेस्ट नहीं रहता, लेकिन किसी भी महीने गलती से भी अगर आपने अपना इंटरेस्ट नहीं भरा टाइम पे तो एक महीने का जो इंटरेस्ट होता है ना वो लगभग लगभग चार चार परसेंट, यानी आप ये मान के चलो कि मंथली 40 से 42 परसेंट इंटरेस्ट लगा देते हैं, इंटरेस्ट पेनल्टी, अगर आपने क्रेडिट कार्ड की कोई भी ईएमआई टाइम पर नहीं भरी। जैसे जो भी आपकी बिलिंग साइकिल जनरेट होती है क्रेडिट कार्ड में, अगर बाय चांस आपने टाइम पे पैसा नहीं भरा तो उसके ऊपर 40 परसेंट बयालीस परसेंट एक तरह से ईयरली बता रहा हूं मैं आपको इंटरेस्ट लगाना शुरू करते हैं, इतना हाई रेट ऑफ इंटरेस्ट होता है। तो क्योंकि ये अनसिक्योर्ड लोन है इसीलिए personal loan का जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो हमेशा ज़्यादा रहता है। लेकिन अब सवाल ये आता है कि ठीक है, personal loan का ये तो हम समझ गए कि होम लोन से, कार लोन से, गोल्ड लोन से इनका जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है personal loan का ज़्यादा रहता है। लेकिन सवाल ये आता है कि कौन से बैंक में आज की डेट में हमें सबसे सस्ता रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल रहा है। तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के जो personal loan के इंटरेस्ट रेट्स हैं वो आज की डेट में ये लोग मेंशन करते हैं अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पे। देखो मैं अपनी तरफ से कुछ भी नहीं बता रहा, एक मैं ट्रांसपेरेंसी के साथ आपको क्लियर करना चाहता हूं कि क्या ये लोग मेंशन करते हैं और क्या हमें मिलता है, ठीक है। तो ये लोग ऑफिशियल वेबसाइट पे मेंशन करते हैं कि इनके जो personal loan के इंटरेस्ट रेट हैं ये स्टार्ट हो जाते हैं 10.65% से। अब अगर मैं ऑब्वियस सी बात है, अगर ब्रांच चला जाऊंगा तो कोई भी मेरे को 10.65% के रेट ऑफ इंटरेस्ट पे SBI personal loan नहीं देने वाला। अब ये लोग क्यों मेंशन करते हैं 10.65% से हमारे personal loan के जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो स्टार्ट हो जाते हैं। इनका कहने का मतलब है कि 10.65% पे उस कस्टमर को personal loan हम देंगे जिसकी जो इनकम है आप ये कह लो कि 1 लाख रुपए से ज़्यादा है, और इसके अलावा उसकी पास्ट की क्रेडिट हिस्ट्री एकदम परफेक्ट है, कोई भी उसने पास्ट में डिफॉल्ट नहीं किया, पास्ट में उसका एक आधा जो भी लोन रहा होगा वो भी उसने टाइम पे क्लियर किया है। यानी ऐसे कस्टमर्स को तो ये लोग 10.65% पे देंगे। अदरवाइज कोई सैलरीड क्लास है जिसकी सैलरी 1 लाख से कम है या फिर मान लो जिसने पहले, आज से पहले कोई भी लोन नहीं लिया, ऐसे कस्टमर को फिर इनके जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो बढ़ते चले जाते हैं। यानी आप ये मान के चलो कि तेरह परसेंट, बारह परसेंट के आसपास तो आपको personal loan मिलेगा ही। अगर आपका थोड़ा सा भी सिबिल स्कोर खराब है तो ये सोलह परसेंट, सत्रह परसेंट तक भी जा सकता है। तो ये डिपेंड करता है कस्टमर टू कस्टमर। ये लोग क्लियरली मेंशन करते हैं कि हमारे जो personal loan के रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो ten point six five percent से स्टार्ट हो जाते हैं। तो जैसे जैसा आपका सिबिल स्कोर होगा उस हिसाब से ही आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट लगता चला जाएगा। अब यहां पे हम एक एक करके इनके जो पर्सनल लोन्स हैं उनका एनालिसिस स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम ये देखते हैं कि जो सबसे पहले टाइप का जो personal loan SBI offer करता है उसका नाम है SBI quick personal loan. देखो क्विक personal loan भी स्टार्ट करूं उससे पहले एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट मैं आपको बता देता हूं। जब भी आप किसी ब्रांच में विजिट करते हो ना SBI की कि ठीक है आपको personal loan चाहिए, मान लो उन्होंने बोला कि आपको चौदह परसेंट का रेट ऑफ इंटरेस्ट देंगे, हमेशा बैंक के साथ नेगोशिएट करो। बैंक को ये बोलो कि मुझे आईसीआईसीआई बैंक तो कम रेट ऑफ इंटरेस्ट दे रहा है, या कोई भी एक आप वर्चुअल उनके आगे इमेजिनेशन बनाओ, बैंक हमेशा नेगोशिएट करते हैं। आप हमेशा जाकर के अगर आपको चौदह परसेंट ऑफर कर रहे हैं ना, आप फाइट करो कि मेरे को कम रेट ऑफ इंटरेस्ट लगाओ। एक परसेंट तो बहुत ईजिली जितना वो ऑफर कर रहे हैं उससे कम कर देंगे। कोई भी लोन होगा ना, हमेशा बैंक नेगोशिएट करते हैं। ऐसा नहीं कि आपको जो उन्होंने रेट ऑफ इंटरेस्ट बता दिया उसी पे ले लो, हमेशा नेगोशिएट करो। चौदह परसेंट बोल रहे हैं तो उन्हें कन्विंस करो कि तेरह पे वो आए, क्योंकि देखो बैंक के भी, चाहे गवर्नमेंट बैंक हो चाहे प्राइवेट बैंक हो, आज की डेट में हर बैंक एम्प्लॉय के ऊपर एक ना एक टारगेट फिक्स किया रखा है। यानी उस एम्प्लॉय की भी मजबूरी है लोन को डिसबर्स करना, जितनी आपकी ज़रूरत है ना लोन, उतना ही उनके भी टारगेट फिक्स हैं। तो आप नेगोशिएट करो, ईजिली बैंक एम्प्लॉय जो है जो लोन का जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो आपको कम करके देगा। तो नेगोशिएशन बहुत ज़रूरी है। तो सबसे पहले हम SBI quick personal loan को डिस्कस करते हैं। अब क्विक personal loan SBI उन कस्टमर्स को देता है जिनका सैलरीड अकाउंट SBI के साथ मेंटेन नहीं है। जैसे मान लो मैं कहीं पर जॉब करता हूं, ठीक है, मेरी जो सैलरी आती है वो आती है मान लो एचडीएफसी बैंक में, लेकिन सैलरी तो मेरी एचडीएफसी बैंक, मान लो मैं टीसीएस में जॉब करता हूं, ठीक है, तो टीसीएस में जॉब करता हूं और मेरा जो सैलरीड अकाउंट है वो एचडीएफसी बैंक के अंदर है, लेकिन अब मैं चाहता हूं कि लोन मुझे जो personal loan चाहिए वो SBI से चाहिए। तो ऐसे कस्टमर्स जिनकी सैलरी तो किसी दूसरे बैंक में आती है लेकिन वो अब personal loan SBI से लेना चाहते हैं, उन्हें जो SBI personal loan देता है वो SBI quick personal loan की कैटेगरी में देता है। तो यानी इस personal loan का जो नाम है वो SBI quick personal loan है। तो अब एक बार इसके फीचर्स, एलिजिबिलिटी और टर्म्स एंड कंडीशंस को एक बार हम देख लेते हैं SBI quick personal loan के। अब क्विक personal loan में ज्यादा से ज्यादा जो आपको लोन मिलेगा SBI की तरफ से वो मिलेगा बीस लाख रुपए का। एलिजिबिलिटी की अगर हम बात करें तो आपकी कम से कम जो इनकम है वो पंद्रह हजार रुपये होनी चाहिए। इसके अलावा ईएमआई और एनएमआई यानी नेट मंथली इनकम का जो रेशो है वो पचास परसेंट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। यानी इसका मतलब ये है कि मान लो किसी की इनकम है पचास हज़ार रुपये, ठीक है, तो वो इस केस में ज़्यादा से ज़्यादा अपनी ईएमआई जो रख सकता है personal loan की वो पच्चीस हज़ार रुपये रख सकता है। यानी कहने का मतलब इसे आप एक तरह से समझो कि अगर किसी की इनकम पचास हज़ार रुपये है तो वो अपना personal loan ज़्यादा से ज़्यादा इतना ही ले सकता है कि उसकी ईएमआई पच्चीस हज़ार रुपये से ज़्यादा ना हो। अब ये ऐसा बैंक इसलिए करता है कि आप मान के चलो कि आपका अगर अब आप तो कहोगे कि मतलब कोई भी कस्टमर है वो तो ये कहेगा ना मुझे ज़्यादा से ज़्यादा personal loan दे दो, लेकिन बैंक को तो ये भी देखना पड़ेगा ना कि उसके पास घर चलाने जितना भी तो पैसा होना चाहिए। क्योंकि अगर मान लो किसी की पचास हज़ार रुपये इनकम है और वो personal loan इतना ले लेता है कि उसकी ई एम आई बनती है पैंतालीस हज़ार रुपये, कस्टमर तो मना करेगा नहीं, कहेगा आने दो पैसा। अब पैंतालीस हज़ार रुपये अगर वो ई एम आई भरेगा तो पाँच हज़ार रुपये बचे जो अमाउंट है उससे उसका घर तो चलेगा नहीं। अब घर नहीं चलेगा तो वो कहीं ना कहीं personal loan का पैसा यूज़ करेगा, एक तरह से फिर चांसेस बढ़ जाएंगे ना कि वो अपना वो लोन डिफॉल्ट कर सकता है। इसलिए बैंक बोलता है कि जितनी आपकी सैलरी है आपको personal loan उतना ही देंगे कि ताकि आपकी जो एक तरह से ई एम आई बने वो आपकी जो टोटल सैलरी है ना उसका आधा ही बने। यानी अगर किसी की पचास हज़ार रुपये सैलरी है तो पच्चीस हज़ार रुपये ही उसकी ई एम आई बने, इतना ही हम personal loan देंगे। अब एलिजिबिलिटी की बात करें तो यहाँ पे कोई भी, चाहे सेंट्रल गवर्नमेंट का एम्प्लॉय हो, स्टेट गवर्नमेंट का एम्प्लॉय हो, प्राइवेट सेक्टर का एम्प्लॉय हो, कोई भी एम्प्लॉय हो जिसका जो सैलरी अकाउंट है वो SBI के अलावा कोई भी दूसरा बैंक है वो इसके लिए एलिजिबल है। मिनिमम एज आपकी ट्वेंटी वन ईयर्स होनी चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा आपकी एज फिफ्टी एट ईयर्स होनी चाहिए। कम से कम जॉब एक्सपीरियंस आपको एक साल का होना चाहिए। अब यहाँ पे जो लोन अमाउंट है वो कम से कम आपकी चौबीस हज़ार रुपये तो कम से कम आपको लोन लेना ही पड़ेगा। और ज़्यादा से ज़्यादा अगर हम लोन की बात करें तो यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा जो आपको लोन मिलेगा वो मिलेगा बीस लाख रुपए। अब यहाँ पे एक सवाल ये भी आता है कि मान लो ठीक है मेरी सैलरी पचास हज़ार रुपये, मेरे को तो कोई बीस लाख रुपए का एम्प्लॉय दे, बीस लाख रुपए का लोन देगा नहीं, क्योंकि अगर मेरी सैलरी पचास हज़ार है, पचास हज़ार रुपये की सैलरी में बीस लाख का personal loan आपको नहीं देने वाला कोई। तो यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्या है? मान लो बहुत सारे ये कमेंट्स आते हैं कि मेरी सैलरी सर पंद्रह हज़ार है तो मुझे मैक्सिमम कितना लोन मिलेगा। तो बैंक का सिंपल सा एक थंब रूल है कि जितनी आपकी सैलरी है उसका ट्वेंटी फोर टाइम्स आप कर लो, उतना आपको मैक्सिमम personal loan मिल जाएगा। जैसे अगर मान लो किसी की सैलरी let suppose कि दस हज़ार रुपये, तो दस हज़ार का आप ट्वेंटी फोर टाइम्स कर लो, यानी आपको इस केस में फिर ज़्यादा से ज़्यादा दो लाख चालीस हज़ार रुपये का personal loan मिल जाएगा। इसके अलावा एक प्रोसेसिंग फीस जिसे हम फाइल चार्ज ही बोलते हैं वो भी आपको पे करना पड़ता है जब भी आप बैंक से personal loan लोगे। जैसे अगर मान लो किसी ने एक लाख रुपए का personal loan लिया तो उसे डेढ़ परसेंट की प्रोसेसिंग फीस यानी पंद्रह सौ रुपये प्रोसेसिंग फीस पे करनी पड़ेगी। तो प्रोसेसिंग फीस SBI की है डेढ़ परसेंट। अब यहाँ पे SBI बोलता है कि कम से कम प्रोसेसिंग फीस एक हज़ार तो आपको पे करनी पड़ेगी और ज़्यादा से ज़्यादा आप पंद्रह हज़ार रुपये ही हम आपसे चार्ज करेंगे। ऐसा नहीं कि किसी ने अगर बीस लाख रुपए का लोन ले लिया तो उसे SBI ये कहेगा कि आप डेढ़ परसेंट, बीस लाख का डेढ़ परसेंट यानी आप तीस हज़ार रुपये मेरे को प्रोसेसिंग फीस पे करो। नहीं, ज़्यादा से ज़्यादा प्रोसेसिंग फीस पंद्रह हज़ार रुपये ही आपसे चार्ज करेगा और कम से कम एक हज़ार रुपये प्रोसेसिंग फीस SBI आपसे चार्ज करेगा। इसके अलावा अगर आपने टाइम पे अपनी कोई ईएमआई मिस कर दी तो उस केस में आपके ऊपर जितनी अमाउंट की आप ईएमआई मिस करोगे, जो अमाउंट पेंडिंग रह गया उसका दो percent as a monthly penalty आपके ऊपर इंपोज करेगा। तो ये तो मैं मानता हूँ कि बहुत हाई पेनल्टी है। तो अगर आप personal loan लो तो उस केस में आप ये ज़रूर कंसिडर करना कि आप अपनी जो ईएमआई है वो टाइम पर पे करो, अदरवाइज दो परसेंट मंथली ईएमआई का इंटरेस्ट एक बहुत हैवी इंटरेस्ट हो जाता है, तो इसको आप हमेशा कंसिडर करना। प्री पेमेंट आप अपना इंटरेस्ट कभी भी नहीं दे सकते, जैसे कि ऐसा नहीं कह सकते कि आप मैंने आज personal loan ले लिया तो मैं जो है आज से छः महीने के बाद सारा लोन उतार देता हूँ एक ही गो में। मतलब मान लो आपने दस लाख रुपए का personal loan लिया और तीन महीने हुए, चार महीने हुए और आपके पास इकट्ठा पैसा आ गया, तो आप सोचते हो कि दस लाख रुपये इकट्ठा मैं बैंक को पे कर देता हूँ। तो इस केस में बैंक एक्सेप्ट तो कर लेगा, लेकिन जो इकट्ठा पैसा आप दोगे उसके ऊपर तीन परसेंट एक्स्ट्रा पैसा आपको देना पड़ेगा। यानी अगर आप सपोज करो कि दस लाख रुपए दे रहे हो तो दस लाख का तीन परसेंट निकाल लो तो आपको तीस हज़ार रुपये जो है वो एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा। ये एक तरह से प्री पेमेंट पेनल्टी इसको बोलते हैं हम, ठीक है। तो यहाँ पे और कम से कम छः महीने के बाद ही आप प्री पेमेंट कर सकते हो, छः महीने से पहले तो कोई ऑप्शन ही नहीं है प्री पेमेंट करने का। अब डॉक्यूमेंट्स की अगर हम बात करें क्विक personal loan के डॉक्यूमेंट्स की, तो इस केस में एक तो आपके पास आईटीआर की कॉपी होनी चाहिए। हालांकि आप सैलरीड हो तो ज़रूर सिर्फ सैलरी स्लिप से फिर भी काम नहीं चलेगा, आपके पास आईटीआर होना ज़रूरी है। इसके अलावा बैंक अकाउंट की स्टेटमेंट होनी चाहिए छः महीने की, पिछले दो पासपोर्ट साइज आपको फोटो देनी है। इसके अलावा लेटेस्ट सैलरी स्लिप देनी है, फॉर्म सिक्सटीन भी देना है। देखो आप अगर नेगोशिएट करो तो हो सकता है कि फॉर्म सिक्सटीन से काम चल जाए अगर आपके पास आईटीआर नहीं है तो। इसके अलावा आपकी जो बेसिक आईडी है और वो परमानेंट एड्रेस और वो केवाईसी की जो भी बेसिक चीज़ें हैं, आधार कार्ड, पैन कार्ड, ये सारी चीज़ें, ये बेसिक बेसिक से डॉक्यूमेंट्स है। इसके अलावा आपको कुछ भी नहीं चाहिए। तो ये पूरा जो हमने अभी डिस्कशन किया ये था SBI quick personal loan. अब एक बार हम डिस्कस करते हैं SBI express credit personal loan को। अब SBI express credit personal loan की अगर हम बात करें तो ये SBI उन कस्टमर्स को देते हैं, जैसे मान लो जिन कस्टमर्स का, जैसे हमने पहले डिस्कस किया कि मान लो मैं टीसीएस में काम करता हूँ और मेरी सैलरी एचडीएफसी बैंक में आती है, और अगर मान लो मेरे को जो personal loan चाहिए वो SBI से चाहिए, तब तो मेरे को मिलेगा SBI quick personal loan. अब SBI express credit personal loan की अगर हम बात करें तो ये SBI उन कस्टमर्स को देता है कि मान लो मैं टीसीएस में काम करता हूँ और मेरी सैलरी जो आती है, जो मेरा सैलरी अकाउंट है वो SBI में है और मुझे personal loan भी अब SBI से ही चाहिए, यानी जिनका सैलरी अकाउंट ऑलरेडी SBI के साथ है और personal loan भी अब वो SBI से ही लेना चाहते हैं, तो उन्हें जो personal loan SBI देता है वो देता है SBI express credit personal loan. अब एक बार हम SBI express credit personal loans के भी सारे फीचर्स और एलिजिबिलिटी को एक बार हम डिस्कस कर लेते हैं। अब ये सारा कुछ एक बार डिस्कस करें उससे पहले मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपको ये वीडियो अभी तक इन्फॉर्मेटिव लगी और आपको लग रहा है कि कुछ ना कुछ सीखने को मिल रहा है तो नीचे आप प्लीज़ लाइक का बटन प्रेस करें और नीचे सब्सक्राइब जो चैनल है उसे ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि ऐसी ही और इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आपको मिलती रहे। तो एक बार अब हम यहाँ पर SBI express credit personal loan की बात करें तो इसमें जो एक एडिशनल आपको ऑप्शन मिलता है वो मिलता है ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी का। जैसे personal loan तो ठीक है कि personal loan आ गया उसका इंटरेस्ट पे कर देंगे, एज रिक्वायरमेंट, ये तो सारी बेसिक चीज़ें हैं, लेकिन इसमें आपको एक एक्स्ट्रा जो ऑप्शन मिलता है वो है ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी का। पहली चीज़ तो ये लोग जो है मैक्सिमम लोन जो ले सकते हैं वो 30 लाख रुपए ले सकते हैं। जैसे क्विक personal loan में जो हमने इससे पहले डिस्कस किया था, वहाँ ज़्यादा से ज़्यादा आप 20 लाख का personal loan ले पा रहे थे, लेकिन SBI express credit personal loan की बात करें तो यहाँ पे आप ज़्यादा से ज़्यादा 30 लाख का personal loan ले, ले पा रहे हो। उसके साथ साथ personal loan के साथ एक एडिशनल आपको लोन मिल जाता है, यानी मान लो आपने personal loan ले लिया, फिर भी पैसा कम पड़ रहा है और पैसा चाहिए, तो एक एडिशनल लोन आपको दे दिया जाएगा जिसे हम बोलते हैं ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी। तो ओवरड्राफ्ट का मतलब क्या होता है कि मान लो आपको 10 लाख की एक लिमिट बना दी, उसमें से आपने 5 लाख ही यूज़ किया, तो जितना यूज़ करोगे उतना इंटरेस्ट पे करना है, इसे हम बोलते हैं ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी। तो यहाँ पर अगर हम इस लोन की एलिजिबिलिटी की बात करें तो यहाँ पर SBI बोलता है कि जो कस्टमर है उसकी जो मिनिमम सैलरी है वो पंद्रह हज़ार रुपये होना ज़रूरी है। ऐसे ही जो ईएमआई और नेट मंथली इनकम का रेशियो वो पचास परसेंट ज़्यादा से ज़्यादा होना चाहिए। जैसे कि मैंने आपको पीछे बताया था कि ईएमआई आपकी सैलरी की पचास परसेंट से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। तो इसके अलावा जो एम्प्लॉय है, चाहे वो सेंट्रल गवर्नमेंट हो, स्टेट गवर्नमेंट हो, प्राइवेट हो, कोई भी एम्प्लॉय हो, उसका बस सैलरी अकाउंट SBI के साथ होना ज़रूरी है। इसके अलावा अगर आप जो एडिशनल लोन लेना चाहते हो, जैसा कि मैंने आपको बताया, अगर आप personal loan के साथ साथ एक एडिशनल लोन जिसे हम ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी बोलते हैं वो भी लेना चाहते हो, तो वो लोन आपको तभी मिलेगा जब आपका जो पहला personal loan चल रहा है, अगर उसकी ईएमआई आपने हमेशा रेगुलरली भरी है तब तो आपको एडिशनल लोन मिलेगा। इसके अलावा आपकी मिनिमम जो इनकम है वो फिर पच्चीस हज़ार रुपये होनी चाहिए, तभी आपको एडिशनल ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी का लोन मिल सकता है। अगर हम SBI express credit personal loan की टर्म्स एंड कंडीशन की बात करें तो टर्म्स एंड कंडीशन में कुछ भी चेंज नहीं है, वही सेम प्रोसेसिंग फीस है, वही पेनल्टी है जैसा कि SBI quick personal loan में मैंने डिस्कस किया था। तो सेम टू सेम सब कुछ वही है, तो उसमें कुछ एडिशनल कुछ भी नहीं है, तो सेम वही टर्म्स एंड कंडीशंस है। इसके बाद जो नेक्स्ट कैटेगरी का personal loan SBI offer करता है उसका नाम है SBI express elite personal loan. अब ये जो personal loan है SBI उन कस्टमर्स को ऑफर करता है जिनकी सैलरी बहुत अच्छी है, यानी एक लाख रुपए से ज़्यादा जिसकी सैलरी है, सिर्फ उन्हें ही इस कैटेगरी में personal loan दिया जाता है। अब चाहे उसका सैलरी अकाउंट SBI में हो चाहे किसी भी दूसरे बैंक में हो, इससे फ़र्क नहीं पड़ता। अगर किसी की सैलरी एक लाख रुपए से ज़्यादा है तो उसे SBI express elite जो है, ये एक्सप्रेस इलाइट personal loan जो है, इस कैटेगरी में personal loan SBI की तरफ से दिया जाएगा। अब एक बार हम इसके भी फीचर्स को डिस्कस कर लेते हैं। अब इस कैटेगरी के अंदर जो SBI है वो ज़्यादा से ज़्यादा आपको personal loan thirty five lakh rupees का दे देता है। जैसे क्विक personal loan में बीस लाख था, ऐसे ही इसके अंदर आपको ज़्यादा से ज़्यादा personal loan thirty five lakh rupees का मिल जाएगा। मिनिमम आपकी इनकम जो है वो एक लाख रुपये होनी चाहिए। ईएमआई और नेट मंथली इनकम का जो रेशियो है इस बार 60% तक आ गया, यानी अब क्योंकि सैलरी बढ़ गई है तो एक लाख अगर किसी की सैलरी है तो अपनी ईएमआई वो साठ हज़ार रुपये भी भर सकता है, चालीस हज़ार रुपये में वो इजीली अपना घर चला सकता है, ऐसा बैंक का मानना है। तो इस केस में इसके अलावा जो लोन अमाउंट है वो कम से कम, अगर आप इस कैटेगरी में लोन लेना चाहते हो तो कम से कम आपको तीन लाख रुपये का लोन लेना ही पड़ेगा और ज़्यादा से ज़्यादा आप पैंतीस लाख रुपये का ले सकते हो। बाकी कितना लोन मिलेगा वो तो ट्वेंटी फोर इन टाइम्स हो जाता है जितनी भी आपकी सैलरी। अगर आप ये जानना चाहते हो कि किसको कितना लोन मिलेगा तो जितनी सैलरी है उसका 24 टाइम्स, ये तो फिक्स थंब रूल है, चाहे आप किसी भी कैटेगरी में SBI से personal loan ले लो। अब यहाँ पे चाहे एम्प्लॉय डिफेंस बैकग्राउंड से हो, चाहे कोई सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉय हो, कोई भी एम्प्लॉय हो जिसकी सैलरी बस एक लाख से ज़्यादा होनी चाहिए, उन्हें personal loan जो है वो इस कैटेगरी के अंदर मिल जाएगा। इसके बाद जो अगले प्रकार का जो personal loan SBI offer करता है उसका नाम है SBI real time express credit card. अब ये सिर्फ और सिर्फ उनके लिए है जो डिफेंस बैकग्राउंड से हैं, चाहे वो डिफेंस में, चाहे वो एयरफोर्स से हो, चाहे वो थल सेना से हो, चाहे वो नेवी से हो, कोई भी डिफेंस बैकग्राउंड हो, डजेंट मैटर, बस डिफेंस बैकग्राउंड होना चाहिए। तो उनके लिए जो SBI ने जो personal loan डिजाइन किया उसका नाम है SBI real time express personal loan. उसके बाद जो नेक्स्ट कैटेगरी में personal loan SBI ने डिजाइन किया वो है SBI pension loan. अब ये एक तरह का ऐसा personal loan है कि मान लो कोई ऐसा व्यक्ति है जो रिटायर हो गया, अब रिटायरमेंट के बाद उसे लोन चाहिए तो वो इस कैटेगरी में लोन लेगा SBI pension loan. लेकिन सवाल ये आता है कि इतने बुजुर्ग इंसान को SBI personal loan क्यों दे रहा है? देखो, जिसकी भी गवर्नमेंट, जो गवर्नमेंट एम्प्लॉय रिटायर्ड है या फिर कोई प्राइवेट भी हो, बस उसकी पेंशन आनी चाहिए। प्राइवेट में तो ना के बराबर ही कोई कंपनी पेंशन देती है, तो मेनली ये गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ के लिए ही हो गया। तो जो लोग रिटायर हुए हैं और जिनकी पेंशन आ रही है, SBI उस पेंशन को कंसिडर कर रहा है उनकी इनकम और उसके बिहाफ पे लोन देता है। तो इस पेंशन लोन के अंदर अगर किसी को लोन लेना है तो ज़्यादा से ज़्यादा जो एज होनी चाहिए कि आपका लोन क्लियर हो जाना चाहिए वो है 78 ईयर्स। यानी अगर मान लो किसी ने 76 ईयर्स की एज में personal loan ले लिया तो उसे सिर्फ दो साल के लिए ही मिलेगा, क्योंकि 78 ईयर्स की एज में उसका personal loan क्लियर हो जाना चाहिए। अब इसमें एक जो बैंक है वो ये बोलता है कि जो पेंशनर है, यानी जो कस्टमर है, जो एक तरह से जिसके पास पेंशन आ रही है, वो एक रिक्वेस्ट देगा ट्रेजरी को, और ट्रेजरी भी एक रिटर्न कंसेंट साइन करके इस कस्टमर को देगी और ये कस्टमर बैंक में सबमिट करेगा वो रिटर्न कंसेंट। उसमें ये लिखा होगा कि किसी भी पॉइंट ऑफ टाइम पे जो पेंशन का पैसा है वो जो कस्टमर है वो ये नहीं कह सकता कि अब मैं SBI में नहीं लूंगा पेंशन का पैसा, वो मैं किसी दूसरे बैंक में अपनी पेंशन लेना स्टार्ट कर दूंगा। यानी जब तक लोन क्लियर नहीं हो जाएगा पेंशन का पैसा SBI के अंदर ही आना चाहिए, यानी SBI के अकाउंट में ही आना चाहिए उस कस्टमर का। यानी SBI क्या करेगा कि जो पेंशन का पैसा आ रहा है उसमें से ऑटोमेटिकली ईएमआई डिडक्ट कर लिया करेगा। तो ये भी एक अच्छा कंसेप्ट है कि जो लोग अगर मान लो किसी को कुछ अर्जेंट मेडिकल का एक्सपेंस आ गया तो वो लोग अपनी पेंशन के पैसे से ईएमआई भरते रहें और एक personal loan easily SBI से अवेल कर सकते हैं। और जो लास्ट कैटेगरी का personal loan SBI offer करता है वो है SBI pre approved personal loan. अब ये सिर्फ उन्हीं लोगों को मिलेगा कि मान लो आपने पास में कोई आ, कोई भी लोन ले रखा था, आपने टाइमली पे किया, आपका सिबिल स्कोर एकदम परफेक्ट है, तो जब आप योनो एप्लीकेशन को यूज़ करोगे तो वहीं पे आपको नोटिफिकेशन आ जाएगी कि आपको जो है ये ज़्यादातर ना ICICI, HDFC bank ये लोग यूज़ करते हैं, तो SBI वैसे बहुत कम यूज़ करता है, लेकिन एक नोटिफिकेशन आ जाती है कि आप दस लाख के प्री अप्रूव्ड लोन के लिए एलिजिबल हो, यानी मिनिमम डॉक्यूमेंटेशन और आपका दस लाख का लोन जो है अगर आप सबमिट करोगे तो वो बैंक ने सेट किया हुआ है कि ये जो कस्टमर है उसकी इतनी ज़्यादा फिर मतलब PAN card van card verification कुछ ज़्यादा नहीं होती, क्योंकि बैंक के हिसाब से आप एकदम परफेक्ट कस्टमर हो, इसीलिए आपको ऐसी नोटिफिकेशन आएंगी कि प्री अप्रूव्ड personal loan मान लो दस लाख का आ गया तो बस आप बेसिक सी डॉक्यूमेंटेशन बैंक को सबमिट करो और दस लाख रुपए आपके अकाउंट में आ जाएंगे। तो ये प्री अप्रूव्ड उन्हें ही मिलता है जिनका पास्ट में सिविल स्कोर वगैरह एकदम परफेक्ट हो, पीछे कोई लोन लिया तो टाइमली उसकी ईएमआई पे की है, तो उन्हें फिर ये प्री अप्रूव्ड personal loan मिल जाता है। तो ये थे सारे के सारे पर्सनल लोन्स जो हमने इस वीडियो में डिस्कस किए जो SBI ऑफर करता है। इनकेस अगर इसमें आपको कुछ भी कुछ डाउट है तो नीचे कमेंट करके आप मुझसे पूछ सकते हो, मैं कोशिश करूंगा कि सारे कमेंट्स का आंसर करने की ज़रूर कोशिश करूंगा। तो दोस्तों ये था एक छोटा सा ओवरव्यू जो हमने डिस्कस किया इस SBI personal loan से रिलेटेड। अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। अभी के लिए this is the end of the video. Thanks for listening and thank you all.